नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jyotish Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कन्या राशि वालों के जून माह के राशिफल के बारे में कि कैसा रहने वाला जून 2024 कन्या राशि के जातकों के लिए और क्या अच्छा और क्या बुरा होने वाला है कन्या राशि के जातकों के साथ जून के महीने में। इसी के बारे में हम विस्तृत चर्चा करेंगे और जानेंगे कि कैसा रहेगा आपका स्वास्थ्य, शिक्षा, प्रेम प्यार, मैरिड लाइफ, भाग्य अथवा करियर की स्थिति इस महीने में। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक, क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिन्हें करके आप अपने इस महीने को अपने लिए और भी उत्तम बना सकते हैं और जो भी नकारात्मक प्रभाव आपकी राशि के ऊपर आने वाले हैं जून के महीने में, उनसे भी आप मुक्ति पा सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो अगर सबसे पहले बात की जाए आपके स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य इस महीने काफ़ी अच्छा रहने वाला है और स्वास्थ्य संबंधी कोई भी समस्या आपको यहाँ पे आती नहीं दिख रही है। इम्यूनिटी भी आपकी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। पर आपको एक सजेशन देना चाहूँगा कि अगर आप इस महीने से किसी भी जिम या योगा क्लासेस को ज्वाइन करते हैं तो इसके अच्छे परिणाम आपको आ, आगे आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं। इससे आपका स्वास्थ्य और भी अच्छा रहेगा और आगे के महीनों में भी आपको अच्छी हेल्थ जो है वो मिलेगी। तो यहाँ पे स्वास्थ्य आपका वैसे अच्छा है, बट अगर आप योगा या जिम क्लासेस भी ज्वाइन करते हैं तो आपको आगे बहुत फ़ायदा मिल सकता है उसका। अब यहाँ पे अगर आपकी शिक्षा की बात की जाए कि शिक्षा कैसी रहेगी जून के महीने में कन्या राशि के जातकों की, तो शिक्षा बहुत अच्छी है। बाहर रहकर अगर आप पढ़ाई करना चाहते हैं या कहीं बाहर एडमिशन लेना चाहते हैं शिक्षा के लिए तो बहुत अच्छा समय है और उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। यहाँ पे अगर आपका कोई एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम में भी आपको अच्छी सफलता मिलती दिख रही है। तो ये महीना आपके लिए कुल मिला के काफ़ी अच्छा रहेगा शिक्षा के लिहाज से। अगर आप किसी सरकारी नौकरी के लिए भी तैयारी कर रहे हैं और उसका भी एग्ज़ाम पड़ रहा है तो बहुत अच्छा एग्ज़ाम आपका जाने वाला है और उसमें आपको अच्छी सफलता मिलने के योग पूरे पूरे बनते दिख रहे हैं। अब यहाँ पे अगर आपके प्रेम प्यार की बात की जाए कि जून के महीने में कन्या राशि के जातकों का लव रिलेशनशिप कैसा रहने वाला है, तो आपका आपके पार्टनर के बीच, दोनों के बीच में काफ़ी कन्फ्यूज़न रहने वाला है और आप दोनों जो है कन्फ्यूज़न की वजह से जो है आप दोनों में वाद विवाद होता रहेगा। और यहाँ पे आपको सलाह ये देना चाहूँगा कि आप अपने पार्टनर के ऊपर शक करने से बचें, क्योंकि इसकी वजह से आप दोनों में वाद विवाद और झगड़े की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। तो यहाँ लव रिलेशनशिप आपका बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहने वाला है और चीज़ें हालांकि आगे चल के चीज़ें सही होंगी, पर थोड़ा ना थोड़ा कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न आप दोनों के बीच में ज़्यादा रहेगा, जिसके वजह से भी दिक्कतें हो सकती हैं यहाँ पे। बाकी अगर मैरिड लाइफ की बात की जाए कि इसमें मैरिड लाइफ कैसी रहने वाली है, तो आपके लाइफ पार्टनर के करियर के लिए जो है ये महीना काफ़ी अच्छा रहने वाला है। मैरिड लाइफ के लिहाज से देखा जाए तो मैरिड लाइफ आपकी अच्छी रहेगी, अंडरस्टैंडिंग रहेगी आप दोनों के बीच में अच्छी। और यहाँ पे आपका जो लाइफ पार्टनर है उसके लिए ये महीना बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि उन्हें उनके कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी और उन्हें तनाव से मुक्ति मिलती दिख रही है यहाँ पे।
मैरिड लाइफ में आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा और कोशिश कीजिएगा कि किसी भी तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग ना क्रिएट हो आपके और आपके लाइफ पार्टनर के बीच में। बाकी ओवरऑल मैरिड लाइफ आपकी काफ़ी अच्छी रहने वाली है इसमें। अब अगर यहाँ पे आपके भाग्य की बात की जाएगी, भाग्य कैसा रहने वाला है, तो इस महीने आपका भाग्य बहुत अच्छा रहने वाला है। कोई भी मांगलिक कार्यक्रम अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, समय आपके लिए बहुत अच्छा है। कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, भूमि में परचेज, भूमि परचेज करना चाहते हैं या कहीं शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं तो उसके लिए समय काफ़ी अच्छा है और आपको उसके अच्छे परिणाम मिलते हैं यहाँ पे दिख रहे हैं। तो अगर भाग्य के लिहाज से देखा जाए तो जून का महीना कन्या राशि के जातकों के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। और यहाँ पे अगर आपके करियर की बात की जाए कि करियर कैसा रहेगा जून के महीने में, तो करियर को लेके ये महीना काफ़ी अच्छा है। आपका नेम फेम बढ़ेगा और आपके कार्य क्षेत्र में, आपके ऑफिस में आपके जो कलीग्स हैं या आपके सीनियर्स हैं, आपके बॉस हैं, वो आपके कार्य को लेके काफ़ी प्रभावित रहेंगे और आपकी तारीफ़ कर सकते हैं। अगर आप नौकरी परिवर्तन की सोच रहे हैं तो उसके लिए ये समय बहुत अच्छा है। आपको अच्छी नौकरी मिलने के भी अच्छे योग बनते हुए दिख रहे हैं। तो समय बहुत अच्छा है। अगर आप इस समय का अच्छा यूटिलाइजेशन करेंगे तो आप अपने करियर में अच्छी खासी सफलता प्राप्त कर सकते हैं इस महीने। अब अगर यहाँ पे आपके व्यापार की बात की जाएगी, व्यापार कैसा रहने वाला है कन्या राशि के जातकों के लिए जून महीने में, तो व्यापार के लिए समय अच्छा है। पार्टनरशिप में व्यापार अगर आप करते हैं तो आपको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे आपको आपके पार्टनर से धोखा मिल सकता है। तो कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आप साइन कर रहे हैं तो बहुत सोच समझ के साइन करें और कोई भी चीज़ आपको अपने पार्टनर के भरोसे नहीं छोड़नी, क्योंकि यहाँ पे आपके पार्टनर से आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो व्यापार के लिए वैसे तो समय अच्छा है, जो लोग इंडिविजुअल व्यापार कर रहे हैं उनके लिए बहुत सही समय है। वो अगर अपने व्यापार को बढ़ाना चाहते हैं तो उसमें उनको अच्छा खासा सफलता मिल सकती है। फुटफॉल अच्छा होगा कस्टमर्स का, डेली इनकम में वृद्धि होगी। पर पार्टनरशिप में जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए यहाँ पे नुकसान हो सकता है। अब जैसा मैंने बताया था कि वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिन्हें करके आप अपने इस महीने को अपने लिए और भी उत्तम बना सकते हैं। तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको रोज़ाना गुरु का बीज मंत्र 108 बार जाप करना है और बुध का बीज मंत्र भी आपको रोज़ाना 108 बार जाप करना है। इतना करके आप इस महीने को अपने लिए और भी उत्तम बना सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।